हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही प्यारी रेस्टोरेंट स्टाइल वाली रेसिपी जो आपको बहुत ही पसंद आएगी। बच्चे क्या बड़े भी इसे मांग मांग कर खाएँगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। मैं यहाँ पे ले रही हूँ हाफ़ के जी बैंगन। आप बैंगन को अच्छे से चेक कर लें कि कहीं इसमें कीड़े ना हो। मैंने ये बैंगन देख के अच्छे से लिए हैं। अब हम इसे कढ़ाई में भी बैंगन को उबालेंगे। पानी हमारा गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। बैंगन को मैं काट कर नहीं डाल रही हूँ क्योंकि काटने से उन बैंगनों के अंदर पानी भर जाता है। जो बैंगनों का भरता बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है मुझे, लेकिन ये मैं अपनी बता रही हूँ तरीका बनाने का। तो यहाँ पे हम सभी बैंगन को पाँच दस मिनट के लिए पकने देंगे। बीच बीच में हम इसे चेक भी करते रहेंगे कि बैंगन हमारे उबले हैं या नहीं। अभी आप देख सकते हैं बैंगनों का कलर चेंज हो चुका है। हम इसे अलट पलट कर देंगे जिससे बैंगन दोनों तरफ़ से अच्छे से पक जाएँ। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे बैंगन एकदम अच्छे से उबल चुके हैं। आप देख रहे हैं इनकी स्टीम भी निकल गई है बैंगन की, तो इसका मतलब है कि हमारे बैंगन अच्छे से पक गए हैं। अब हम सभी बैंगन को निकाल लेंगे। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत मस्त बनती है। आप इसे एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमने सभी बैंगन प्लेट में निकाल लिए। अभी ये गर्म है। अगर आप चाहें तो इसे ठंडे पानी से धोकर भी इसे आप छील सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ थोड़ा सा मैं वीडियो बना रही हूँ तो इसलिए मैं ऐसे ही आपको गर्म से ही छील कर दिखा रही हूँ। सभी बैंगनों के छिलके हम हटा लेंगे। अब हम इसे बीच में से काट के एक बार और चेक कर लेंगे कि कहीं हमारे बैंगन अंदर से ख़राब तो नहीं है। वैसे तो मैंने देख कर ही बैंगन खरीदे थे, लेकिन कभी-कभी अंदर से ख़राब भी निकल जाते हैं। लेकिन बैंगन हमारे बिल्कुल सही हैं। हम ये ऊपर वाला पार्ट्स हटा देंगे और ऐसा हम बैंगनों को अच्छे से चेक कर लेंगे। लेकिन बैंगन हमारे बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। आप देख सकते हैं हमने बैंगन सभी को छील लिया है। अब चम्मच की सहायता से हम इसे मैश करेंगे। अगर आपके पास मैशर है तो आप उससे भी मैश कर सकते हैं। अभी बैंगन गर्म है तो ये जल्दी मैश हो जाएँगे। आप देख सकते हैं इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल भी। अच्छे से मैश कर लें। हाँ, हमारे बैंगन एकदम अच्छे से मैश हो गए हैं। कढ़ाई हमारी गर्म है, तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पे हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे, एक टेबल स्पून कटा हुआ अदरक डालेंगे, दस बारह कलियाँ लहसुन की कटी हुई डालेंगे, चार साबुत लाल मिर्च डालेंगे, दो हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे।
एक टेबलस्पून राई डालेंगे। इससे हमारे बैंगन के भरते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही क्रंची क्रंची जब क्रंची लगता है जब हम उसे खाते हैं। अब यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज डालेंगे, जिसे मैंने पहले से ही काट के रख लिया था। अब हम सभी को अच्छे से भूनेंगे। प्याज हमारा भून चुका है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। अजवाइन ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो बैंगन हमारे कड़वे हो जाएँगे, जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब हम इसमें अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डालेंगे और सभी को हम अच्छे से भूनेंगे। प्याज और टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। अब हम इसमें चार हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे, क्योंकि थोड़ा मैं स्पाइसी बना रही हूँ। अगर आप कम खाते हैं तो मिर्च को आप स्किप कर सकते हैं। अब मैं एक पिंच लंबी साइज़ में कटा हुआ अदरक डालेंगे। इससे हमारे बैंगन के भरते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और हमें बैंगन नुकसान भी नहीं करता है। अब हाफ टेबल स्पून हम यहाँ हल्दी डालेंगे। Half table spoon red chilli powder डालेंगे। टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे। एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इससे हमारी रेसिपी में बहुत ही प्यारा कलर आता है। ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है। यहाँ पे एक टेबलस्पून साबुत कुटा हुआ धनिया डालेंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है बैंगन में। यहाँ पर हम थोड़ी सी हींग डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। इसे तब तक भूनना है जब तक हमारे प्याज और टमाटर अच्छे से नहीं पक जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाए। अब हम इसे दो मिनट के लिए प्लेट रखकर पकाएँगे। अब देखेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसे हम चम्मच की सहायता से अच्छे से मैश और कर लेंगे। अब हमारे टमाटर प्याज अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें बैंगन का भरता डालेंगे, जिसे हमने मैश करके रख लिया था, और हम अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे बैंगन का भरता सभी मसालों में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना प्यारा कलर आ रहा है हमारे बैंगन के भरते में। अगर आप इस तरीके से एक बार बना लिया तो आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके बताना कि इस रेसिपी को किस किस ने ट्राई किया है। हाफ टेबलस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, एक टेबलस्पून सब्जी मसाला डालेंगे थोड़ा सा मैं यहाँ गरम मसाला डाल रही हूँ और सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, मैं आपको याद दिला दूँ कि आपका लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, लेकिन हमारे लिए बहुत ही कीमती है। तो प्लीज़ आप लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करा करें। अब हम इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। आप देख सकते हैं मसालों ने अपना तेल छोड़ दिया है और हमारा baigan ka bharta भी एकदम मस्त बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है हमारे बैंगन के भरते में। अब हम उसके ऊपर हरा कटा हुआ धनिया डालेंगे। अब हम प्लेटिंग करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी है। लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करा करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप देख सकते हैं हमारे बैंगन के भरते की प्लेटिंग कितनी मस्त लग रही है। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों।